లేదు, మొత్తం ఇక్కడే ఉంది.
नमस्कार दोस्तों, मैं अखिलेश स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने चैनल में एक बार फिर से। तो दोस्तों बात करेंगे Saaho Trailer के बारे में। तो Saaho का ट्रेलर देख के सबसे पहला एक्सप्रेशन ये आता है, वाव, कमाल, बवाल, धमाल। बिल्कुल वैसे ही जैसे वार का टीज़र देख के मेरा Reaction था। अब टीज़र को देखने वक्त कहीं ना कहीं तो यूँ लगेगा कि ये बॉलीवुड की फिल्म नहीं है, बेसिकली है भी नहीं, क्योंकि बॉलीवुड वाले बना भी नहीं सकते, है टॉलीवुड की फिल्म। मतलब यूँ लगेगा कि इंडियन फिल्म नहीं है, हम किसी हॉलीवुड की फिल्म का ट्रेलर देख रहे हैं। ट्रेलर चालू होता है, देखते रहो देखते रहो देखते रहो, फिर एकदम से ट्रेलर ख़त्म हो जाता है। फिर देख के लगता है कि यार इतनी जल्दी कैसे ख़त्म हो गया, इस ट्रेलर को तो 3 घंटे तक चलाओ, मतलब फिल्म ही दिखा दो। ट्रेलर बढ़िया है। अब खास बातें नोट करें फिल्म के ट्रेलर में, तो सबसे अच्छी बात है VFX top quality के। सिर्फ एक सीन छोड़कर जब वो बस ऊपर से गिरती है और Prabhas बाइक पे जाता है, वो सीन थोड़ा सा लुल है। उसके बाद बहुत सारे ऐसे सीन है जो अंडर वाटर वाले, जिसमें बढ़िया VFX देखने को मिल रहे हैं। और दूसरी सबसे खास चीज़ है इस ट्रेलर का बैकग्राउंड म्यूज़िक। बैकग्राउंड म्यूज़िक इस ट्रेलर की सबसे बड़ी जान है। जितना इस फिल्म के ट्रेलर में VFX खास है, उसी तरह से बैकग्राउंड म्यूज़िक भी, क्योंकि बैकग्राउंड म्यूज़िक पूरे ट्रेलर में बांध के रखता है कि बंदा ट्रेलर को स्किप नहीं करे। उम्मीद करते हैं ऐसा कैसा फिल्म में भी देखने को मिलेगा। अब तीसरी खास चीज़, इस फिल्म का एक्शन कमाल का यार, मतलब कि इस तरह का एक्शन कंपोज करा है, जिस तरह का एक्शन सीन शायद मैंने आज तक किसी भी इंडियन फिल्म में नहीं देखा। बॉलीवुड नहीं बोल रहा हूँ, साउथ भी उसमें आ गई। किसी भी इंडियन फिल्म में इस तरह का एक्शन नहीं दिखा। उम्मीद करते हैं वार में इससे भी बेटर देखने को मिलेगा। लेकिन अभी बात Saaho की कर रहे हैं, तो दोस्तों Saaho का एक्शन अब तक का बेस्ट इंडियन एक्शन फिल्म का ट्रेलर में देखने को मिला। अब अगर बात करें नेगेटिव चीज़ों की, तो दोस्तों ट्रेलर चलता है तो ट्रेलर देख के कहीं कहीं आपको लगता है कि बैंग बैंग का ट्रेलर आ गया ऋतिक रोशन और कैटरीना कैफ की, क्योंकि उससे काफ़ी सिमिलर लग रहा है। दूसरी चीज़, थोड़ा आगे ट्रेलर जाता है तो यूँ लगता है कि शायद धूम 3 का ट्रेलर चल रहा है, जिसमें आमिर खान एक जैसा एक्सप्रेशन लेकर पूरी पिक्चर में चलता है। थोड़ा वो ट्रेलर आगे जाता है तो यूँ लगता है कि यार ये कहीं रेस 3 का ट्रेलर तो नहीं है, क्योंकि रेस 3 में भी कुछ भी एक जैसा जा रहा था, तो सेम है सब Saaho में। मतलब Saaho का ट्रेलर कंफ्यूज कर देता है कि ट्रेलर रेस 3 जैसा है, बैंग बैंग जैसा है या फिर धूम 3 जैसा है, मतलब कंफ्यूज भी कर रहा है। यूँ नहीं बोलूँगा ट्रेलर ख़राब है, बट ट्रेलर अच्छा है पर थोड़ा कंफ्यूज कर रहा है। या तो ये फिल्म भयंकर फाड़ देगी या फिर लोल हो जाएगी। सीरियसली मैं बायस्ड Review नहीं दे सकता, जो मुझे जैसा फील हुआ वैसा। उम्मीद है कि फिल्म तो बढ़िया होगी, लेकिन कहीं ना कहीं कन्फ्यूज़न वाला ट्रेलर है। अब अंधभक्तों की तरह पूरी तरह से तारीफ तो नहीं कर सकता मैं, जो है सच वही बोलूँगा। या तो ये फिल्म भयंकर, अगर कंटेंट अच्छा हुआ और स्टोरी दमदार हुई तो ये समझिए कि ये फिल्म तमिल, तेलुगु और मलयालम में तो फाड़ने वाली है, लेकिन Hindi वर्जन में इस फिल्म को अगर अच्छे रिव्यूज़ मिल गए तो फिल्म की ओपनिंग ऐसी भयंकर होने वाली है। हालांकि ओपनिंग तो नेगेटिव रिव्यूज़ में भी होगी, अगर पॉजिटिव रिव्यूज़ आ गए तो ये समझो लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में ये फिल्म इस साल की सबसे बड़ी बॉलीवुड की फिल्म कबीर सिंह को भी चैलेंज कर सकती है। अब अगर बात करें फिल्म के स्टार कास्ट के बारे में तो फिल्म में है Prabhas, Shraddha Kapoor और 69 अदर। हाँ तो है ही, इतने सारे तो है इसमें, बहुत सारे स्टार कास्ट है, उनका नाम लेने बैठूंगा वीडियो सुबह तक चलेगा। अब अगर बात करें Prabhas की, बंदे ने बहुत मेहनत की है और उसकी मेहनत पर्दे पे दिख भी रही है, या यूँ कहे यूट्यूब पे दिख भी रही है, क्योंकि उसने जिस तरह से Hindi बोली, लग नहीं रहा कि बंदा जो तेलुगु बोलता था, जिसको Hindi आती नहीं थी, वो इतनी अच्छी Hindi डब कर सकता है, सॉरी डब क्या बोल सकता है। वो चाहता तो ईजिली किसी भी डबिंग आर्टिस्ट से अपनी डबिंग करवा लेता है Hindi में, लेकिन भाई ने मेहनत की है और साफ झलक दिख रही है। और ख़ास बात के डायलॉग डिलीवरी वाला जो एक सीन आपको ध्यान में आया होगा जब वो बोलता है कि गली में तो हर कोई तेंदुलकर रहता है, लेकिन जब मैदान में, वो वाला डायलॉग है कमाल का, बंदे ने इतने सही तरीके से डिलीवरी की है, झकास। वही बात करें Shraddha Kapoor की, तो यार Shraddha Kapoor का जब फर्स्ट लुक आया था तो मेरे फेसबुक पे कुछ फ्रेंड है और ट्विटर पे भी है, वो सब बोल रहे थे कि Shraddha Kapoor इसके लिए फिट नहीं है, मतलब Shraddha Kapoor इस फिल्म में जमेगी नहीं। लेकिन दोस्तों ट्रेलर देखने के बाद एक बात क्लियर हो चुकी है कि Saaho के लिए श्रद्धा से बेटर कोई नहीं हो सकता था, क्योंकि श्रद्धा ने भी जो एक्शन दिखाया वो बेहतरीन है। हालांकि इससे पहले वो बागी में अपना एक्शन दिखा चुकी है, लेकिन इसमें स्टाइलिश एक्शन कमाल का है। अब बाकी के स्टार कास्ट को कोई ज़्यादा फुटेज देनी है। हमारे लेजेंड चंकी पांडे सर कमाल लग रहे हैं और पिछली फिल्मों से काफ़ी अलग लग रहे हैं। एक तरीके से ईमानदारी से बोलो तो फिल्म के असली हीरो चंकी पांडे ही है। वही जग्गू दादा भी डेडली लग रहे हैं और साउथ फिल्मों के सबसे बड़े विलन बन चुके हैं हमारे Neil Nitin Mukesh, वो बंदा भी स्टाइलिश लग रहा है। मतलब ओवरऑल घुमा के देखे जाए तो ट्रेलर बढ़िया है। अब फिर से वही रिपीट करूंगा कि पूरा इस फिल्म में डिपेंड है कंटेंट के ऊपर। अगर कंटेंट अच्छा निकल गया तो फिल्म फाड़ देगी, और अगर कंटेंट थोड़ा भी ढीला हुआ भगवान ही जाने इस फिल्म का। हालांकि उम्मीद करते हैं कि फिल्म कमाल की और फिल्म सभी रिकॉर्ड तोड़ दे, क्योंकि वैसे भी अपन तो Prabhas अन्ना के डाई हार्ट फैन है, उम्मीद ही कर सकते हैं कि फिल्म अच्छी चले। वैसे आपको ये ट्रेलर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर अभी तक ट्रेलर नहीं देखा तो यार सबसे पहले जाओ टी सीरीज के ऑफिशियल चैनल पे और ट्रेलर देख के आओ, होश उड़ने वाले हैं। और अगर ट्रेलर देख लिया है तो ट्रेलर आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, किस बात का इंतजार है, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दे, क्योंकि यहाँ आपको मिलेगा होनेस्ट Review सभी मूवीज़ का सबसे पहले। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए ख्याल रखें अपना और अपने माता पिता का। जय हिंद, वंदे मातरम।